देखिए, साढ़े पाँच सौ साल के बाद ये इतना बड़ा विवाद था जो साढ़े पाँच सौ साल तक चलता रहा। अब आकर के विवाद खत्म हुआ है। राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, उद्घाटन का डेट 22 तारीख को है। पूरे देश में एक जश्न का माहौल है, इतना बड़ा प्रभाव है कि उनके नाम से ही लोग परेशान रहते हैं। पूरे देश में इतना काम हो रहा है, इतना उत्साह का माहौल है कि पूरे देश में एक तरफ से भाजपा भाजपा, नमो नमो, मोदी मोदी हो रहा है, हर घर मोदी चल रहा है। तो लोग इस चीज़ से परेशान है।
नमस्कार, मैं अनाम सदनजड़, आप देख रहे हैं ek news24. हमारे साथ बातचीत करने के लिए बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और वर्तमान में भाजपा विधायक नीरज कुमार बबलू हैं। राम मंदिर को लेकर बार बार हमला हो रहा है। कल ही प्रोफेसर चंद्रशेखर जो कि बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री, उन्होंने कहा कि मंदिर जो है गुलामी की ओर ले जाता है। कभी फतेह बहादुर सिंह का बयान आपने सुना होगा, उप तेजस्वी यादव जो डिप्टी सीएम, उन्होंने बयान दिया था इसको लेकर। राम मंदिर को लेकर हमेशा जो कि भारतीय जनता पार्टी राम मंदिर बनवा रही है, एक और बाईस को उद्घाटन है, लेकिन विपक्ष की ओर से हमेशा राम मंदिर को लेकर हमला किया जा रहा है।
देखिए, राजद के लोगों में विवादित बयान देने का होड़ लगा हुआ है। ये लोग कंपटीशन में है कि सबसे ज़्यादा विवादित बयान कौन दे। इन लोगों को पहचान की कमी हो गई। विधायक कई ऐसे हैं जिनको अगल बगल के लोग नहीं जानते हैं, पड़ोस के विधानसभा के लोग नहीं जानते, अपने क्षेत्र के लोग भी अच्छी तरह नहीं जानते हैं। इसलिए इस तरह का ये लोग विवादित बयान देते हैं कि मीडिया में चलें, मीडिया में चर्चा हो, मीडिया में जाने। देखिए, साढ़े पाँच सौ साल के बाद ये इतना बड़ा विवाद था जो साढ़े पाँच सौ साल तक चलता रहा। अब आकर के विवाद खत्म हुआ है। राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, उद्घाटन का डेट 22 तारीख को है। पूरे देश में एक जश्न का माहौल है और इसकी चर्चा पूरे दुनिया में फैली हुई है कि नरेंद्र मोदी जी ऐसा कौन सा काम कर दिए हिंदुस्तान में कि पूरा लोग मोदी मोदी कर रहे हैं, पूरा राम नाम हो रहा है। इस राम के नाम से इन लोगों को बेचैनी छूट रहा है, इनको लग रहा है कि हमारा जनाधार खिसक रहा है, इसलिए ये लोग परेशान होकर के अनाप शनाप बयानबाजी देते रहते हैं। इसीलिए इन लोगों का ये हाल है कि इस तरह का बयान देते हैं कि जो परिवार वाले राम नाम करते हैं, उनके रिश्तेदार राम नाम करते हैं, ये उनके खिलाफ बोलते हैं। तो मुझे लगता है कि आने वाले समय में घर में इन लोगों को बैठने में दिक्कत होगी। क्षेत्र में तो ये हाल है कि कुत्ते की तरह लोग खोज रहे हैं, पूरा का पूरा इन लोगों का मानसिक स्थिति बिगड़ गया, इसलिए ये सब अनाप शनाप बयान देते रहते हैं।
तेरह को तेरह जनवरी को प्रधानमंत्री मोदी आ रहे हैं, उनका बेतिया संसदीय क्षेत्र में जो आ, उनका रैली है, और ठीक अगले दिन चौदह तारीख को सीमांचल में जो से बिहार में प्रवेश करने वाले न्याय यात्रा, न्याय यात्रा के ऊपर क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, ये लोग अपना यात्रा करते रहते हैं, यात्रा वात्रा से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। मोदी जी का इतना बड़ा प्रभाव है कि उनके नाम से ही लोग परेशान रहते हैं। पूरे देश में इतना काम हो रहा है, इतना उत्साह का माहौल है कि पूरे देश में एक तरफ से भाजपा भाजपा, नमो नमो, मोदी मोदी हो रहा है, हर घर मोदी चल रहा है। तो ये लोग इस चीज़ से परेशान है। ये लोग अब कुछ भी करेंगे, इन लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। जनता मन बना के बैठी हुई है कि आने वाले चुनाव में पुनः हम कमल पर वोट दे करके तीसरी बार मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाएंगे। जनता तय कर ली है।
आप सुन रहे थे पूर्व मंत्री हैं और भाजपा के कदावर नेता हैं नीरज कुमार बबलू को। सत्ता के दावेदारों के हिस्सों से कुछ सवाल जवाब हुए, बाकी सिलसिला चलता रहेगा। अब आपकी बारी, आपकी क्या राय नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए और देखते रहिए ek news24। मेरे सहयोगी आशुतोष सिंह के साथ मैं सदन जी पटना।